अगर आप एक बार उस कॉंसेप्ट को समझ ले तो आप उस कॉंसेप्ट को दुसरी को भी समझा पाओगे ठीक है आपको याद करने की आप सकता नहीं है ठीक है क्योंकि आज तक जितने भी टॉपर हुए है वो मतलब गैस पेपर का पड़ा हुआ या किसी का पड़ा हुआ उससे टॉप नहीं करते हैं वो उसकी टॉपिक को कॉंसेप्ट को समझ के ठीक है उस आंसर को अपनी तरफ से रिपर्जेट करते है ठीक है इस प्रकार बहें टॉपर बनते है ठीक है जैसे मैं आपको बता रहा हूँ एक के थोड़े से बता रहो हू state mercury क्या होता यह सो भढ़ा हुर्ड फिसोट चेत्र क्या होता है जैसे हमने रट लिया यह گ्म के माध्यम सी टीचर ने मरटा दिया ठीक है लेकिन इसका REAL मकसद नहीं बता है हमारा ये विदुः चेत्य क्या होता है जैसे मालू मैं आपको एक रहा ह towel की फीर से समझा रहा हूँ कि विदुः चेत्य जो है हमारा वो क्या होता है ठीक है मालू इसमें I-Dhara भेहरी है ठीक है आई करेंट इसमें बहरा है ठीक है आई करेंट जब इसमें बहरा है तो इसके कारण इसके चारो और विधुत वल रेखाएं ठीक है वो गुजरेंगी यहां से ठीक है विधुत वल रेखाएं गुजरेंगी इसके औरम पास ठीक है अब यह विधुत वल रेखाएं जो हैं यह विदुत बल रेखा है जो यहां से गुजर रही है अब हमें पता कहा से चलेगा कि इसके उरंपास विदुत बल रेखा है गुजर रही है ठीक है तो इसके लिए हमें एक आबिस लेना होगा मालो यह कोई तार है छोटा सा ठीक है यह कोई तार है ठीक है अगर हम इस तार में इसको मानलो हमने एक सुक्ष माविस दिया है DQ ठीक है सुक्ष माविस DQ दिया है अगर हम इस DQ को इधर लेके जाएं इस में इस तार के पास लेके जाएं दोनों सैड़ों से या इस सैड़ों से या इस सैड़ों से ठीक है अगर मानलो हम इस DQ आवेस वाले को इधर लेके आए ठीक है मानलो हम इधर को गती करार है ठीक है तो इस आवेस पर सुक्ष मावेस है ठीक है DQ इसकी अपेक्ष है यह सुक्ष में यह धारा वहरी है ठीक है इसकी अपेक्षे यह आवेज जो है बहुत सुक्ष मैं तो इस पर इन वल्रेखाओं द्वारा इस आवेज पर जो बल लगेगा ठीक है इस आवेज पर जो बल लगेगा बही विदुच्छेतर कहलाएगा ठीक है तभी तो हमें पता चलेगा ठीक है तो इस पर इन विदुच्छेतर की बल लगेगा वही विदुच्छेतर कहलाएगा ठीक है इसका सूत रोता है हमारा F वरापर वो सौरी E वराबर होता है हमारा F अपॉन Q ठीक है जो DQ जो है हमारा इसको DQ लेगे हैं कि हमने DQ लिया यहाँ पर तो DQ जो है वो हमारा सूप्छमाबिस है जिस पर विदुचेतर वल लगा रहा है ठीक है तो यह होता है हमारा विदुचेतर डी की आविश पर विदुत बल रेखाऊं द्वारा इस आविश पर लगाया गया बल हमारा विदुत छेत्र कहलाता है ठैंक्स आपको ये वीडियो अच्छा लगाऊगा लाइक करें शेयर करें